देखिए ग्रीन टीवी यूट्यूब पर भी बस सब्स्राइब करें और बेल आइकन दबाएं नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का किसान बुलिटिन में और मैं हूँ आपके साथ पारोड यादव चलिए फटापट से एक नदर डालते हैं खेती किसानी और ग्रामी शेत्रों की आज की बड़ी हैटलाइन्स पर पहले कृशी बजवट में किसानों के लिए राडिस्थान सरकार ने किये कई बड़े एलान दूद पर अब दो की जगह मिलेगा पांच रुपे का अनुदान उत्रदिश के इस किसान में उगाया 23 विट लंबा गन्ना ट्रेंच विधी से 3 गुना बढ़ाई अपनी आंधनी अब यहार के इस जिले में होगी चाय की खेती उध्यान विभाग कर रहा है किसानों की तलाश राडिस्तान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने विधान सभा में राडिस्तान के लिए वितवर्ष 2022-2023 के लिए बजट पेश करते हुए कई सरूरी ऐलान किये हैं इसी के तहट राडिस्तान सरकार द्वारा राज्य का पहला क्रिशी बजट भी पेश किया गया है जिसमें किसानों क्रिशी योजनों से जुड़े कई बड़े ऐलान शामिल हैं बता दे कि अपने पहले क्रिशी बजट में राज्य सरकार ने दुगद उतपादकों को बड़ी राहत देते हुए दूद पर मिलने वाले अनुदान को 2 रुपे से बढ़ा कर 5 रुपे प्रती लीटर कर दिया है और इतना ही नहीं प्रदेश में जल्द ही 5000 नए डेरी बूत खोलने की भी खोशना की गई है जिनके अवंटन में महिलाओ को प्रात्मिक्ता दिये जाने का फैसला किया गया है वहीं पशोक को बिमारियों से बचाने के लिए उनके अहार की गुडवत्ता की जाच सही समय पर हो सके इसे ध्यान में रखते हुए हर जिले में एक लैब भी खोली जाएगी इसके लावा क्रिशी बजट को और खास बनाते हुए सीम अशोक गहलोत ने एलान किया कि राज्ये में रियायती दरो पर नए फूड प्रोसेसिंग सेंटर बनाए जाएंगे वही मेंगे क्रिशी अंतरों के लिए नए कस्टम हाइरिंग सेंटर खोलने का भी ऐलान किया गया है जबकि नील गायों और अन्ना पशो से खेतों को बचाने के लिए तारबंदी की दरो में और सिचाई के लिए सोलर पंपों की खरीद पर रियायत देने का भी फैसला लिया गया है सीयम अश्रो गहलोत ने मुख्यमंद्री क्रिशक साथी योजना की राशी 2000 करोड से बढ़ा कर 5000 करोड रुपे करने का एलान किया है जाहिर है कि राट्य सरकार किसानों को आधुनिक तकनीकों से खेती करने पर जोड दे रही है जिसके चलते प्रदेश के पहले क्रिशी बजट में सरकार द्वारा किसानों के बीच सुक्ष्म सिचाई को बढ़ावा देने के लिए एक विशेश अभ्यान भी चलाई जाने की घोशना की गई है साथी चैवी खेती के प्रोसहान के लिए 600 करोड रुपे और लगू एवम सीमान्त किसानों के लिए 20 करोड रुपे का प्रावधान किया गया है क्रिशी के शेत्र में अब किसान हर दिन नई नई कारनावे कर लोगों को हैरत में डालने लगे है मगर इससे ये जरूर साबित हो गया है कि देश का किसान भी अपने खेतों के लिए किसी वेग्यानिक से कम बिलकुल नहीं है इस बीच उत्रदेश के मुरादाबाद के बिलारी शेत्र के रहने वाले किसान ने भी कुछ ऐसा ही चमतकार कर दिखाया है जिसकी वावाई अब पूरे जिले में हो रही है दरहसल यहां रहने वाले किसान मुहम्मद मोबीन ने शांदार तरीके से अपने खेतों में 23 वीट से भी जादा लंबे गन्ये की पैदावार करते हुए नया कीर्थिमान स्थापित किया है किसान की माने तो उसने ट्रैंच विधी के जरीए इस गन्ये का उत्पादन किया है जिसके बाद अब इसकी लंबाई देखने और विधी के बारे में जानकारी लेने के लिए दूर दूर से किसान भाई भैन उनके खेतों में आ रही है आपको बतादे कि किसान के इस तकनीक ने उसकी ना सर्फ पैदावार को दो गुना किया है बलकि उनकी आमदनी भी तीन गुना तक बढ़ गई है इस गन्य की नंबाई जहां 23 विट है तो वहीं इसका वजन भी किसी समाने गन्य की तुल्ला में तीन गुना जादा आका गया है ट्रेंच विधी से मिले फाइदे के बारे में बताते हुई मोबीन ने कहा कि जहां वो पहले एक बेगा खेतों में 40-50 कुइंटल गन्ना ही उगा पाते थे तो वहीं अब 100 कुइंटल से जादा की फसल की पैदावार हो रही है खास बात तो यह है कि प्रगदिशिल किसान मुहम्मद मोबीन अपने खेतों से जादा मुनाफ़ा पाने के लिए गन्नी के साथ ही आलू और गोभी की खेती भी करते हैं जिससे उनकी कमाई अलग से होती है पिसले काफी समय से सरकार द्वारा प्राकरती खेती के साथ साथ आधूनिक खेती को काफी तेगी से बढ़ावाद दिया जा रहा है ऐसे में अब फल सब्जियों के साथ ही सरकार ने चाय की खेती पर जोर देने का पैसला किया है दरसल बिहार सरकार द्वारा कटिहार जिले में चाय की खेती के लिए 5 हेक्टेर का लक्ष दिया गया है जिसके चलते ही उद्यान विभाग द्वारा इसकी खेती के लिए इच्छों किसानों को भी तलाशा जा रहा है विभाग के पदाधिकारियों की माने तो एक हैक्टियर में चाय की खेती करने पर 4.94 लागत आती है और सरकार द्वारा चाय की खेती करने पर किसानों को प्रती हैक्टियर 75% अनुदान की राशी देने का प्रावधान रखा गया है सरकार की यूजना की तहट किस्वानों को दो किष्टों में अनुदान दिया जाएगा और साथ ही इसके लिए उन्हें समय समय पर प्रशिक्षन भी दिया जाएगा ताकि किस्वानों को समय के साथ साथ नई तकनीकों और तरीकों का भी ग्यान हासिल हो सके बता दे कि बंगाल से सटे इस जिले की बर्रामपूर, आजमनगर और बार्सोई शेत्र का मौसम चाय की खेती के लिए अनुकूल माना जा रहा है विशिश्यग्यों की माने तो चाय की खेती के लिए ढालू नुमा जमीन के साथ ही तापमान 20 से 27 डिगरी होना जरूरी है इसके साथ ही कभे भी 10 डिगरी से कम तापमान नहीं होना चाहिए तो वहीं मिट्टी में 4.5 से 5.5 पीर चाय की खेती के लिए काफी फाइदेमंद होता है ऐसे में जिले के जो किसान चाय की खेती करने के लिए इच्छुक हैं वो द्यान विभाग से सीधे संपर करके योजना के बारे में जानकारी हासिल कर सकते हैं तो दोस्तों ये थी वो खबरे जने हमने आप तक विस्तार्ट से पहुंचाया लेकिन अब बात करेंगे कुछ ऐसी खबरों की जिनके बारे में भी आपके पास जानकारी होना बहुत जरूरी है तो चलिए अब जल्दी से एक में दड़ाते हैं खेती किसानी और ग्रामी शित्रों की छोटी बड़ी अपडेट्स पर 36 गड़ के मुख्यमंतरी भुपेश भगेल द्वारा गौठानों में पश्चों के चारे के लिए किसानों से की गई पैरादान की अपील का असर अब दिखने लगा है किसानों ने अब तक 15,666,507 कुइंटल पैरादान गौठानों में किया है जिसकी कीमत लगभग 31,35 लाक रुपे है क्योंकि पैरा की दर 200 रुपे प्रती कुंटल है अधिकारियों से प्राप जानकारी के नुसार बीते लगभग एक सब तहा से किसानों ने ये पैरादान किया है इसमें सबसे जादा पैरादान बिलासपुर संभाग के किसानों द्वारा किया गया है आपको बता दे कि धान की कटाई शुरू होने पर मुख्यमंत्री भगेल ने किसानों से पैरा गौठान को देने की अपील की थी इस अपील के बाद किसानों ने अपने अपने खेतों से नजदी की गौठान तक पैरा पहुंचाया है परिवहन का खर्च भी किसानों ने उठाया है गौठानों को किसानों द्वारा पैरादान करने का सिलसिला आगे भी चलता रहेगा बताया जा रहा है कि कौठानों के लिए पैरादान करने की अपील का बड़ा मकसद पराली को जलाने से रोकना भी है देश के सबसे लंबे किसान आंधुरन को अब शब्दों के रूप में लोगों तक पहुँचाने के लिए हाल ही में किसान नामा किताब का विमोजन किया गया है पंजाब के जालंदर में स्थानिय प्रेस क्लब में एक कारिकरम का आयोजन किया गया था जहां पर किताब के लेखक और पत्रकार हरकीरत, सिंग, संधर, सतना, मानक, दीपक, बाली और अन्य लोग मौजूद रहे लेखक हरकीरत, संधर ने कहा कि हम लोग काफी समय से विदेशों में रह रहे हैं और हमारा वहाँ कोई इतिहास नहीं है इस किताब में हमने किसान आंदुरन में शहीद हुए सभी 733 किसानों के नाम अंकित किये हैं जगदी शिंग ने कहा कि इस किताब में तस्वीरों के जरिये किसानी मोर्चे के विभिन पहलों को बख्खुबी बयान किया गया है जिस पर आने वाली पेडियां गर्व महसूस कर सकेंगी भारती किसान संग के बैनरतले राडिस्थान के किसानों ने सरकार पर सुनवाई नहीं करने का आरोप लगाते हुए आज याने की तेज फरवरी से किसान आंदुलन की शुरुवात की है किसानों का कहना है कि बिरमौसम बारिश और प्रतिकूल हवाओ के चलते राज्य के गुड़ा मालानी धरुमनी समेत आसपास के कई इलाकों में फसले जल कर नस्ठ हो गई जिसको लेकर किसानों ने 15 फरवरी को भारती किसान संग के बैनर तले उपकंड मुख्याले पर मुख्यमंत्री की नाम ग्यापन सौप कर कई मांगे रखी थी लेकिन प्रिशाष्टन और सरकार दुआरा 19 फरवरी तक भी कोई प्रतिक्रिया नहीं दी गई जिसके जल्दे किसानों में आक्रोष बढ़ गया है और किसानों ने आज से अनिश्चित कालीन किसान महा पड़ाओ करनी का फैसला लिया है इसी के साथ आज के किसान बुरिटिन की बड़ी खबरों में फिलहाल के लिए बस इतना ही आप मुझे दीजे इजासत कल फिर हाज़िर होंगे कुछ नई और बड़ी खबरों के साथ तब तक के लिए आप देखते लिए ग्रीन टीवी नमस्कार